Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम संस्कृत का Lesson plan डिस्कस करने वाले हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रहेगा काका पर, चूँकि क्लास सिक्स का एक चैप्टर है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक HEMA E-LEARNING POINT को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि चैनल पर आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करके लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर चलते हैं, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का Lesson plan. तो अगर हम किसी भी सब्जेक्ट का Lesson plan बना रहे हैं तो सबसे पहले तो हमें कुछ सामान्य जानकारी लिखनी होती है, जैसे कि आप किस डेट में आप कौन सी क्लास को पढ़ाने चाह रहे हो। इसके साथ ही साथ आपको अपना विषय, उप विषय और प्रकरण भी यहाँ पर मेंशन करना होता है। इसके साथ ही साथ आप कौन से कालांश में क्लास ले रहे हो, आपके कालांश की क्या अवधि है वो भी यहाँ पर लिखी जाती है। तो टॉपिक अभी हम नहीं लिखेंगे, टॉपिक की जगह अभी हम ब्लैंक ही छोड़ेंगे। जब छात्र अध्यापिका छात्रों से प्रस्तावना प्रश्न पूछेगी उसके बाद अपने टॉपिक का अनाउंसमेंट करने के बाद ही प्रकरण लिखा जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद हमारी जो नेक्स्ट हेडिंग आती है वो आती है सामान्य उद्देश्य की, मतलब सामान्य उद्देश्य यानी तो सामान्य उद्देश्य जो होते हैं वो सब्जेक्ट से रिलेटेड होते हैं, मतलब छात्रों को हमें संस्कृत विषय पढ़ाने के जो भी उद्देश्य हैं वो सारे ही उद्देश्य हम यहाँ पर लिखेंगे। सामान्य उद्देश्य लिखने के बाद नेक्स्ट पॉइंट जो आएगा वो आएगा विशिष्ट उद्देश्य यानी का, अर्थात विशिष्ट उद्देश्य का। तो छात्रों को काका कविता पढ़ाने के जो भी उद्देश्य हैं वो सारे ही विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत लिखे जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट कराए हैं, ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावात्मक उद्देश्य और कौशलात्मक उद्देश्य। तो आपको भी इसी तरीके से लिखना है। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आएगा वो आएगा सहायक उपकरणानि का, अर्थात शिक्षण सहायक सामग्री। तो, तो जो भी टीचिंग लर्निंग मटेरियल आप क्लासरूम में यूज़ करेंगे वो सारे ही आप यहाँ पर लिखेंगे, जैसे कि श्यामपट्ट, सुधाखंड, मार्जनी, संकेतिष्टि और चित्रपत्रम इत्यादि। फिर इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग आएगी पूर्व ज्ञानम की। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि छात्रा काका विषय सामान्यता जानन्ति, अर्थात छात्र जो है वो काका के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। फिर इसके बाद हम ऐसे ही किसी भी किसी भी टॉपिक को स्टार्ट नहीं करते। सबसे पहले तो हमें छात्रों की प्रीवियस नॉलेज टेस्ट करनी होती है। तो प्रीवियस नॉलेज चेक करने के लिए हम उनसे कुछ प्रस्तावना प्रश्न पूछेंगे जो कि उनके पूर्व ज्ञान पर आधारित रहेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा कि आकाश का विहरति, आकाश में कौन उड़ता है। तो छात्र यहाँ पर इजीली आंसर दे देंगे कि आकाशे खगा विहरति, आकाश में तो पक्षी उड़ते हैं। फिर इसके बाद हम खगा से अपना नेक्स्ट प्रश्न बनाएंगे कि खगाणाम किम किम वर्णस्य भवति, पक्षी जो है वो किस किस रंग के होते हैं। तो यहाँ पर छात्र आंसर देंगे हरिता श्वेता कृष्णाचा, अर्थात पक्षी जो है वो हरे, सफ़ेद और काले रंग के होते हैं। फिर इसके बाद हम उनसे अपना थर्ड प्रश्न पूछेंगे जो कि कृष्ण वर्ण मतलब कृष्ण से संबंधित होगा, काले रंग से संबंधित होगा कि कृष्ण वर्ण से पक्षिणानाम नामानि वदन्तु। काले रंग के पक्षियों के कुछ नाम बताइए। तो यहाँ पर छात्र आंसर देंगे कि पिकः काका चा, कौवा और कोयल। इसके बाद हम उनसे अपना समस्यात्मक प्रश्न पूछेंगे किम यूयं कदापि काकस्य कविता अशृणोत्, क्या आपने कभी काकः नाम की कविता सुनी है? तो छात्र यहाँ पर मौन हो जाएंगे, उन्हें नहीं पता होगा। तो यहाँ पर छात्र अध्यापिका अपने टॉपिक का अनाउंसमेंट करेगी। मतलब नेक्स्ट जो हेडिंग आएगी वो आएगी उद्देश्य कथनम की। अद्य वयं काकः नामक कविता विषय स्वादनं करिष्यामः, अर्थात आज हम काकः नाम की कविता के विषय में अध्ययन करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रस्तुतिकरण, मतलब यहाँ से छात्र अध्यापिका जो है वो अपनी पोएम पढ़ाना स्टार्ट करेगी। तो सबसे पहले तो अगर आपने मतलब आप जो भी सहायक सामग्री आज यूज़ करने वाले हो वो आप स्टूडेंट्स को दिखा दोगे और उन्हें कविता पढ़ाना स्टार्ट करोगे। तो आज मैंने फ्लैश कार्ड्स का यूज़ किया है क्योंकि ये एक पोएम है, तो इसीलिए तो सबसे पहले तो उन्हें फ्लैश कार्ड्स दिखा दूँगी और उन्हें स्टोरी के बारे में थोड़ा हम बता देंगे, ठीक है। जैसे कि एक जो कौवा था वो बहुत प्यासा था, पानी के लिए वो इधर उधर भटक रहा था। अचानक उसकी नज़र जो है वो एक घड़े पर पड़ी। उसने पास में जाकर देखा तो घड़े में पानी बहुत कम था। उसकी जो चोंच थी वो पानी को टच नहीं कर पा रही थी, इसीलिए उसने अपनी बुद्धि का यूज़ किया और उसने पास रखे कंकड़ों को घड़े में डालना स्टार्ट कर दिया। तो जैसे जैसे वह कंकड़ डालता गया, पानी जो है वो ऊपर आता गया और एक टाइम ऐसा आया कि पानी घड़े के कंठ तक आ गया और कौवे ने पानी पीकर अपनी प्यास को शांत किया। तो इस तरीके से बुद्धिपूर्वक यत्न करने से निश्चय ही हमें सफलता मिलती है। तो इस तरीके से फ्लैश कार्ड्स की सहायता से छात्र अध्यापिका छात्रों को कविता के बारे में थोड़ा बता देगी। फिर इसके बाद वह कविता का आदर्श वाचन करना स्टार्ट करेगी। तो नेक्स्ट जो हेडिंग आएगी वो आएगी आदर्श वाचनम की। तो यहाँ पर छात्र अध्यापिका पूरी लय और गति को ध्यान में रखते हुए कविता का वाचन करेगी। छात्र अनुक्रिया यहाँ पर रहेगी कि छात्र जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे। अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन यहाँ पर रहेगा कि छात्र नवीन शब्दों से परिचित हो पाएंगे। और विधि जो हमारी यहाँ पर यूज़ हुई है वो है कथन विधि। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आएगा अनुकरण वाचनम का, अर्थात यहाँ पर छात्र अध्यापिका छात्रों को अनुवाचन करने का आदेश देगी और छात्र अनुक्रिया रहेगी कि छात्र जो है वो पाठ का अनुवाचन करेंगे। और यहाँ पर हमारी जो विधि यूज़ हुई है वो है वाचन विधि।
अनुकरण वाचनम के बाद हमारी जो नेक्स्ट हेडिंग आएगी वो आएगी काठिन्य निवारणम, अर्थात कठिन शब्दों का निवारण। तो कविता का वाचन करते समय जो भी कठिन शब्द आएँगे, छात्र अध्यापिका उनके अर्थ छात्रों को एक्सप्लेन करती चलेगी। आप चाहें तो बोर्ड पर लिखकर या फिर ओरली भी उन्हें शब्दार्थ बता सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट आएगा वो आएगा हिंदी अनुवाद कथनम का। तो यहाँ पर छात्र अध्यापिका पुनः एक एक पद्यांश का वाचन करेगी और वाचन करने के पश्चात वह उसका अनुवाद छात्रों को बताएगी और छात्र अनुक्रिया यहाँ पर आएगी कि छात्र जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे और अर्थ ग्रहण करेंगे। फिर इसके बाद अब उसने जिस पद्यांश का वाचन किया है, उस, उसमें से वह कुछ सौंदर्यात्मक अनुभूति प्रश्न उनसे पूछेगी जिसके छात्र उत्तर देंगे। और यहाँ पर जो हमारी विधि यूज़ हुई है वो है प्रश्नोत्तर विधि। तो प्रथम पद्यांश की व्याख्या करने के पश्चात अब छात्र अध्यापिका द्वितीय पद्यांश का वाचन करके उसका हिंदी अनुवाद छात्रों को बताएगी। और छात्र अनुक्रिया यहाँ पर रहेगी कि छात्र जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे और अर्थ ग्रहण करेंगे। इसके पश्चात अब उसने जो द्वितीय पद्यांश उन्हें पढ़ाया है ना, उसमें से वह कुछ सौंदर्यात्मक अनुभूति प्रश्न उनसे पूछेगी। अब वह तृतीय और अंतिम पद्यांश का वाचन करके उसका अनुवाद छात्रों को बताएगी और उसमें से कुछ सौंदर्यात्मक अनुभूति प्रश्न उनसे पूछेगी। छात्र अनुक्रिया यहाँ पर रहेगी कि छात्र जो है वो उनके उत्तर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट आएगा मौन वाचनम का। तो यहाँ पर छात्र अध्यापिका छात्रों को मौन वाचन करने का आदेश देगी। छात्र अनुक्रिया रहेगी कि छात्र जो है वो मौन वाचन करेंगे। अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन यहाँ पर रहेगा कि छात्रों की मौन वाचन करने की क्षमता का विकास होगा। नेक्स्ट पॉइंट आएगा सस्वर वाचनम का। तो छात्र अध्यापिका कविता का पुनः सस्वर वाचन करेगी और छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। फिर इसके बाद बोध प्रश्न आएँगे तो छात्रों से बोध प्रश्न पूछे जाएँगे। इसके पश्चात नेक्स्ट पॉइंट आएगा श्यामपट्ट कार्य लेखनम निरीक्षणम कार्य चाह। तो छात्र अध्यापिका छात्रों को श्यामपट्ट कार्य कराएगी और स्वयं वह उनका निरीक्षण करेगी। फिर इसके बाद पुनरावृत्ति प्रश्न आएँगे तो छात्रों को एग्जामिन करने के लिए उनसे कुछ प्रश्न पूछे जाएँगे। लास्ट हेडिंग आएगी होमवर्क या गृह कार्य की। तो यहाँ पर आज मैंने छात्रों को कुछ अनुवाद करने को दिए हैं। ये था हमारा आज का Lesson plan. I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.